कि दोस्तों आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे आप वाग्बैंड के उपर जैसे कोई भी मुजिक के उपर कैसे आप ड्रॉम पैट या कोई भी हर्मोनियम भी बजा सकते हैं तो दोस्तु वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग है क्योंगे दोस्तों किसी भी को बढ़ने को पूरी जानकारी मिलेगी तो यह वीडियो को पूरा लाइट देखिए क्योंगी दोस्तों बहुत इंट्रेस्टिन तरीका इसमें बताया गया चले दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंट्रेस्टिंग होने वाली है क्योंको दोस्तों इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि कोई क्ती भी मियू़जीक चाहे हो गाना हो चाहे कोई मियूजीक ओस पर कैसे हम अलग से हम tweaking कर सकते हैं जैसे बैंड हुआ अलग से हर्मोनिय हुआ today कर सकते हैं अपनी तरफ से जिसससे अगर कहंना वह अपलोड करें तो इसमें copyright को भी संका न रहे तो चले दोस्तों आपको बता कि अगर आपको दोस्तों जैसा कि कई मुजिक को आट करके एक सौंग बनाना है या कई मुजिक को आट करके एक मुजिक बनाना है तो आपको सभी को mix करके एक मिलाना है तो आपको multi track synth यूज करना चाहिए तो चलिए दोस्तों हम आपको एक मेर multi track synth वाला यूज करके आपको बताते हैं कैसे हम अपना कोई music जैसे कोई भी गाना हुआ तो कैसे हम अपने file से लेकर इसमें हम रख सकते हैं और उसी गाने को पर हम अपना कैसे drum बजा सकते हैं तो जैसे इस पर click करेंगे दोस्तों तो इसमें बहुत सारे function देखने को मिलते हैं जैसे दोस्तों मैंने दो, 3 गानव बजाया भी था और यहां पर लिखा हुआ है जैसे दोस्तों डेमो भी यहां पर रखा जाता है जैसे कि आप अपने सौंग को बना सकें और अच्छी तरह से उसक क्रीएट कर सकें चलुँए दोस्तों, आपको बताते हैं कैसे हम आपको इसमें music खर सकते हैं और यहां पर आपको ऐखना है और आपको create from recording लिखा हुआ है तो दोस्तों यहां पर MP3 का भी है यहां पर MP3 आपर आहीसे क्लिक करें तो सीधे आपको दोस्तों फाइल के अंदर लेकर आता है तो यहां पर देखें दोस्तों मेडी इन फाइल सिस्टम और यहां पर आइडियो इन फाइल सिस्टम दो फाइल दिया गया है तो यहां पर दोस्तों जो दूसरा नंबर जो फाइल मैंने चुछ के देखिए दोस्तों तो मैं फिर दिखा रहा हूं आइडियो इन फाल सिस्टम पर जैसी क्लिक करेंगे तो आपको दोस्तों अपके फाल में लेकर चला जाएगा record manager में लेकर चला जाएगा तेहाँ पर दोस्तों जितने भी file होंगी आपके phone file manager पर तहाँ पर दोस्तों आपको वही YouTube music का था तेहां पर दोस्टों देखिए यहां पर नीचे दिखायः जग जग प्रो के उपपर YouTube music है तेहां पर दोस्तों जैसे क्लिक करें करें हमको music मिल जाता है जो कि हमारे file manager में है यह हमारे workband app में नहीं है तो दोस्तों इसमें से हम एक यूज कर लिए यहां पर अबस कर करके आपको दिखा भी यहांब उरोई करने होने के बाद दोस्तों इसी सेव उजाएगा और यहां पर चला जाएगा दोस्तों देखिए हम कैसे चूछ करके आपको दिखाते हैं तो दोस्तों देखिए इसमें music एक होकर दिखने लगा है हमारा एक बरकार से बौर्डर बन गया आए और यहां पर दोस्तों हम इसको सुन भी सकते हैं जैसे फ्ले करेंगे तो यहां पर दोस्तों हम म्यूजिक को आइड किया और आपको सुनाएं भी तो चलिए दोस्तों हम आपको बताते हैं कैसे हम इसमें एक अलग से स्टूरम सिट कर सकते हैं और अलग से म्यूजिक इसमें हम बना सकते हैं जैसे कि बेस हुआ या और कई भी म्यूजिक इसमें हम ऐट सकते हैं जैसे प्लसफ़ कPLE करते हैं धो मको वह sacred ऐप संद चमौcus आप और यहांपर आईडियो अपनी आईडियो को भी यहांपर रख सकते हैं जैसे कोई विगाना अब गा कि तो ना जाता है और यहाँ इसको उपन कर दीजिये और यहां पर आपको क्लिट रैंडम है तो हैं यहाँ पर इसको भी कर दीजिए तो दोस्तों आप को फूशे का क्या बर्स जायों करना चाहिए छाते हैं to पर चेक करना चाहते हैं यहाँ पर प्ले करके अपना बाप बेस्ट कर लिजेंगा अब कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर कर दो कर दो कर कि दौस्तों में इसलिए इसमें एड़ किया है कि दोस्तों आपको भी कॉपी डाट कि दिक्कत नहों हमको भी क्योंकि दोस्तों अगर हम गाना यहां पर सेट करके दिखाते आपको तो हमको कॉपी राइट भी आ सकता था यूटूब मूजिक है दोस्तों इसलिए आपको कॉपी राइट नहीं आएगा और आप भी अच्छी तरीके समझ जाएगे ज़िस दोस्तों बीडियो को कांटीनू करते हैं तो यहां पर दोस्तों हम यहां बैग जाकर एक मिजिक आवर एट कर लेते हैं दोस्तों यहां पर लूब का भी म्यूजिकYour Instagram सपर सकते हैं नहीं तो आपको गिटार ऐairy णिट कर लेना है तो यहां पर दोस्तों यहां पर ओक करने को पूछता है और यहां पर अपना डिकॉर्ड आप चालू कर सकते नहीं तो एक बार चिक कर सकते हैं तो हम रिकार्ड भी चालू करके देख लेते हैं कि अधार कि अधार कर दोस्तों हम इतनी मुजिक एड़ कर लेते हैं कर दोस्तों अब चलते हैं एक और मुजिक एड़ करके आपको दिखाते हैं तो दोस्तों देखिये हम एक यहांपघ प्लस की अइकन क्लीक करके ड्रमपड भी कर सकते हैं तो दोस्तों चली हम इसको वह जारे लेते हैं कि अब कर दो तो चलिए दोस्तों हम इतनी मीजिक आइट कर लिए आपको हम पूरा कंप्लेट सुनाते हैं तो दोस्तों देखिए यहां से प्ले करते हैं आप पर देखिए दोस्तों सुनिये आपको पूरा क्लियर के साथ बताया गया आप कोई मीजिक आप यहां पर एड्ड करते चले जाएं आप बड़ा स्वार्ग बना सकतें दोस्तों कोई भी गाना भी ऐसे यूज कर सकते हैं दोस्तों आपको फाइल में चले जाना है जैसे कि मैं पहले सुरू ही बताया है आप फाइल में जाना है और ढूड़ लेना है कि आपको किस फाइल में अपना कोई फाइल का गाना रखे हुए हैं आपको पहले ही चेक करना है कि आप किस फाइल में कौन सा गाना रखे लगता है यहां पर जैसे बैक जाएंगे यहां पर सेव एडिटिंग कर दीजिए आपका सेव हो जाएगा यहां पर देखे दोस्तों आपका फाइल बन चुका है यहां वरुन लिखा हुआ है और यहां पर बता गया है सेव हो गया है और यहां पर दोस्तों यहां पर दोस्तो मिक्सिंग तो कुछ दे इंतिजार कर लहें go X किलिकर दोस्तों यहां पर वर्ण की नाम से एक आगया है आइडियो नाम का प्लेट फॉर्म को यहां पर देखिए दोस्तों आप music भी हाँ से सुन सकते हैं चले दोस्तों आपको बताते हैं यह Music जो आपको फाइल में लेकर चलते हैं तो दोस्तों आपको CD simply आपको अपने phone की स्कीन पर आ जाना है और यहां पर अपने file manager पर चले जाना है file manager पर जैसे जाएंगे दोस्तों यह आपको Redmi का दिख रहा है तो आपको इस तरह function दिख रहा है कि आपके memory में जा रहा है या मतलब कि आपको phone memory न जा रहा है तो दोस्तों आपको यहीं चुछ करने ना आए उसके बाद यहां पर दोस्तों आज सिंपली फाइल में जैसे आएंगे नीचे जाएंगे दीचे चलिक हैं जया पर देखे दोस्तो와 आपको वाग मैं लिखा हुँवा नजесс tip दिखेंगे माई सौंग एस वांट करें दूस एसलिब दोस्तों यहां पर वरून नाम लिखा भी है और टाइम ही बता रहा है यहां पर दीखता है यहां पर किलीक करने के बार सुन सकते हैं कि लेकिन दोस्तों जो मैं आपको यह वाला म्यूजिक सुनाया इसमें आपको दोस्तों लगा नहीं कि जैसे कि आपको इस secular music दोस्तों इसमें simply वहीं मूझिक है इसमें अभी एड नहीं हुआ है अब आपको दिखाते हैं दोस्तों आइड वाला म्यूजिक कहां गया है नीचे दोस्तों देखें जैसे की वरूम मेंट और वरूम् यम्पी 2 पर जैसे खलिक करेंगे तो देखें दोस्तों एक में यहाँ यहां पर नीचे वाले पर आप यहां पर दोस्तों वहीं मुजिक हमको मिल गया है तो दोस्तों इसी प्रकार आप कोई भी गाना अगर बनाएंगे तो आप दोस्तों जिस भी फाइल से यूज करेंगे यहां पर आपको दिख जाएगा तो आप उसी से अपनी यूटूब में अपलोड करें चाहे किसी भी प्रफान पर आप अपलोड कर सकते हैं कॉपी जादा जंजट नहीं रहेगा कुछ तू रहेगा जरूर क्यों कि दोस्तों जो गाना रहेगा वह आपको देखना होगा पहले से कॉपी ठीक नहीं तो दोस्तों आपको यही बताना था अच्छी लगे हो समझ में प्लीज वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें क्योंकि आइसे टेश्ट वीडियो और आपको बहुत इच्छी तरीके समझाने का प्रयास करते हैं फिर मिलेंगे एक नहीं वीडियो के साथ एक नहीं दिस्ते में तब तक ल जाहिन बंदे मातरम